कई बार आपके पास जब अस्त व्यस्तता रहती है, आपके कार्ड्स समझ नहीं आता क्या करें, तो आप फिर ट्रंप का पत्ता फेंकते हैं। कौशलेश आइए।
क्या करें? ठीक है, ऑर्डर है, मानना पड़ेगा भाई। कुछ बोल रहा हूँ, आप लोगों को लगेगा गाना सुना रहा हूँ, आवाज़ उतनी अच्छी है नहीं, टॉलरेट करना। दो एक सौ अठहत्तर, दो एक सौ उन्यासी, दो एक सौ नब्बे, दो एक सौ इक्यानवे, दो एक सौ तिरानवे, दो एक सौ चौरानवे, दो दो सौ सोलह, दो दो सौ सत्रह, दो दो सौ अट्ठारह, दो दो सौ चौवालीस, तीन एक सौ इक्कीस, एक सौ बाईस, एक सौ तेईस, एक सौ चौबीस, एक सौ पच्चीस, एक सौ छब्बीस, एक सौ चालीस, एक सौ इकतालीस, एक सौ बयालीस, एक सौ तिरालीस, एक सौ छियालीस, एक सौ बावन, तिरपन, चौवन, पचपन, छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन, पैंसठ, छाछठ, सड़सठ, उनहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, पंचानवे, चार इकहत्तर, बहत्तर, चौहत्तर, पिछहत्तर, छिहत्तर, सतहत्तर, चौरासी, नवासी, नब्बे, इक्यानवे, चौरानवे, पंचानवे, चार एक सौ, एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन, चार, एक सौ इकतालीस, पाँच तैंतीस, पैंतीस, बयासी, आठ एक, आठ पाँच, आठ सात, आठ नौ, आठ दस, बारह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, उनतालीस, चालीस, इकतालीस, बयालीस, तिरालीस, चौवालीस, पैंतालीस, छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस, सत्तावन, अट्ठावन, उनसठ, साठ, पैंसठ, छाछठ, सड़सठ, अड़सठ, उनहत्तर, सत्तर, इकहत्तर, बहत्तर, तिहत्तर, चौहत्तर, पिछहत्तर, नौ पाँच, बारह, तेरह, चौदह, सोलह, उन्नीस, बीस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, उनतीस, छत्तीस, अड़तीस, उनतालीस, इकतालीस, चौवालीस, बावन, तिहत्तर, इक्यासी, तिरासी, छियासी, अट्ठासी, बानवे, नौ एक सौ ग्यारह, एक सौ बीस, एक सौ बाईस, एक सौ तेईस, सोलह, एक सौ दस, बाईस, उनतालीस, बाईस, अट्ठावन, अठहत्तर, चौबीस, तिरपन, चौबीस, पचपन, पच्चीस, बावन, उनतीस, छः, उनतीस, उनहत्तर, तैंतीस, पंद्रह, तैंतीस, अट्ठारह, तैंतीस, बीस, तैंतीस, तेईस, तैंतीस, पच्चीस, तैंतीस, छब्बीस, तैंतीस, सत्ताईस, पचास, बयालीस, उनतालीस, सैंतालीस, चार, सैंतालीस, बीस, सैंतालीस, पैंतीस, अड़तालीस, पंद्रह, अड़तालीस, सोलह, अड़तालीस, सत्रह, अड़तालीस, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस, अड़तालीस, चौबीस, उनचास, पंद्रह, उनसठ, दो, उनसठ, पाँच, उनसठ, छः, उनसठ, सात, उनसठ, आठ, उनसठ, चौदह, साठ, नौ, इकसठ, चार, इकसठ, ग्यारह, इकसठ, तेरह, तिरसठ, चार, चौंसठ, चौदह, छाछठ, शून्य, नौ, तिहत्तर, दो, शून्य, छिहत्तर, जीरो, आठ।
ये वो एक आयतें हैं जो एक किताब में लिखी हैं, जो आप सबके सबसे पहले अधिकार, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट भी नहीं, नेचुरल राइट जो होता है राइट टू लाइफ, जिसके बाद दुनिया की हर चीज शुरू होती है, उसको एब्रोगेट करती है। ये वैसे अनोखा है, मुझे ये किताब एक बार जीवन जीने का अधिकार नहीं दे रही और हम लोग इस पे तालियाँ भी बजा रहे हैं। और दुख, पीड़ा, दर्द, सैडनेस सब कुछ ये है कि आज भी ये एक वर्सेस ज्यों की त्यों हैं और इस देश में सब कुछ है। एक सो कॉल्ड स्टेट है जिसके तीन अंग हैं, लेजिस्लेटिव है, एग्जीक्यूटिव है, जुडिशियरी है। हर चीज में सुओ मोटो लेने वाले हमारे मियाँ लॉर्ड्स हैं। दिवाली पे पटाखे फूटेंगे नहीं फूटेंगे, सबरीमाला में हमारे घर की महिला जाएगी नहीं जाएगी, हिंदुओं के दही हांडी की ऊंचाई कितनी होगी, इस पर सुओ मोटो लिया जाता है। परंतु वही हिंदू जिनकी महिलाओं को सबरीमाला में प्रवेश दिलाने को इतने व्यथित है इस देश की न्यायपालिका, वही न्यायपालिका उन हिंदू बहन बेटियों के बलात्कार करने को कहने वाली किताब पर मौन है। हम क्या करें? यदि हम सत्य बोलें तो हेट स्पीच है, दो सौ पंचानवे ए। सच बोलें तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है। कुछ लोगों को लग रहा होगा यार किताब में लिखा है, किताब में लिखे रहने से क्या होता है। हम्म, यही अंतर है हम में और उनमें, क्योंकि हम तो अपनी किताब, मतलब यहाँ जितने लोग बैठे हैं, मुझे अगर मैं ऐसे दावा ठोकूं तो पूरी रामचरितमानस यहाँ बैठे 50% लोगों ने नहीं पढ़ी होगी। और जो ट्विटर और सोशल मीडिया पे हनुमान चालीसा को लेके सारा जो विवाद मचाया जा रहा है, उनमें से आधों से फालतू ने कभी हनुमान चालीसा पहले पन्ने से अंतिम पन्ने तक की नहीं पढ़ी होगी। पर जिनकी ये किताबें हैं वो पढ़ते हैं, दिन में 5 बार भी पढ़ते हैं। और उसको पढ़ने से होता क्या सर? हमको लगता है कि अरे क्या करें हम। पिछले 1200 सालों में, पिछले 1200, कोई कहेगा कि इन किताबों में लिखा होने से क्या होता है, तो आप लोग दोबारा ध्यान से सुनिएगा। पिछले 1200 सालों में 9 करोड़ हिंदुओं की हत्या हो चुकी है।
और ये कोई मेरे घर का डाटा नहीं दे रहा हूँ। K S Lal, Kishori Sharan Lal, Sitaram Goel, Ram Swaroop school of thought के इतिहासकार। ऐसे इतिहासकार जिनकी एक किताब के एक चैप्टर में जितने रेफरेंस हैं, उतने इरफान हबीब के बाद मोहम्मद हबीब, उसने अपनी पूरी किताबों में नहीं दिए होंगे। उनका डाटा है। Will Durant का डाटा है। कोइनराड एल्स्ट का डाटा है। और क्या है, नौ करोड़ है? कोई बात नहीं तो करोड़पति, अरबपति लोग हैं। मैं आपको ना थोड़ा इसको तोड़ के बताता हूँ, क्या पता हम सब जग जाएँ। क्यों क्या तुफैल जी के तो माथे में छह की छह गोली जब हम इस माफिया को हरा देंगे, उसके बाद मार लेंगे। भाई, मैं आपसे कह रहा हूँ कि जिस दिन हम इस माफिया को हरा देंगे, तुफैल जी हमारे सामने प्रस्तुत हो जाएँगे कि आओ भाई, अब मेरे छह की छह मार लो। अगर यही सबसे बड़े शत्रु हो गए हैं आज की डेट में तो। मैं इस विषय को छेड़ना नहीं चाह रहा था। उन्होंने मुझे सख्त मना किया था, पर वे नाराज़ होंगे तो हों। क्योंकि ये लड़ाई केवल इनकी नहीं है, इन्होंने तो अपना जीवन जी लिया है। लड़ाई मेरी है, मेरा फ्यूचर है। ये नौ करोड़ लोग 1200 साल में आप लोग समझते हैं क्या होता है? ईएमआई होती है ना, मैं आपको ईएमआई में बताता हूँ। हर साल पिछहत्तर हज़ार हिंदू 1200 सालों तक, हर साल पिछहत्तर हज़ार हिंदू 1200 सालों तक मारे गए हैं। ईएमआई आप लोग महीने की भरते हैं, हर महीने बासठ सौ पचास हिंदू अनवरत 1200 वर्षों तक इस रिलीजन के बुरके में घूम रहे माफिया गैंग में लिखी आयतों के कारण मारा जाता रहा है। और इसको मैं अगर वो कर दूँ थोड़ा आप लोगों के लिए सहूलियत के लिए इसको थोड़ा और हल्का बांट दूँ तो हर दिन 208 हिंदू, एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, मैं 1200 सालों की बता रहा हूँ कितने दिन होंगे 1200 गुणे तीन सौ पैंसठ, हर दिन 208 हिंदू मरा है। और यदि मैं इसको तोड़ दूँ, आप लोगों का लंच ब्रेक हुआ था एक घंटे का, हर घंटे आठ हिंदू पिछले 1200 सालों से मारा जाता रहा है। यह भी पीड़ा नहीं है। उस समय हमें नहीं पता था इस रीजन के बुरके में घूम रहे माफिया गैंग का सच, पर आज तो पता है। इंटरनेट के युग में जब हम ढूंढ ले रहे हैं कि सेकंड हैंड कार कहाँ बढ़िया मिल रही है और कैमिलियाज में कब सेल आ रही है और फलाना यूनिक्लो में कपड़े कब सस्ते मिल रहे हैं, एप्पल का नया फोन कब आ रहा है, तो तुफैल जी ने या किसी ने भी एक्स वाई जेड ने ठेका ले रखा है कि आपको चम्मच से पिलाएगा। आप लोग इतना सेंस ऑफ़ एंटाइटलमेंट में क्यों हैं भाई? क्यों है कि डॉक्टर रतनू जयपुर से अपनी प्रैक्टिस छोड़ के यहाँ पे आएगा? तुफैल जी की धर्मपत्नी का देहांत हुआ था, माफ कीजिएगा मैं ला रहा हूँ बीच में। तीसरे दिन यह व्यक्ति लाइव कर रहा था। क्यों? क्यों?
ये हो रहा है। और आप देखिए हम किससे लड़ रहे हैं, हम किस चीज पर लड़ रहे हैं, हम किन चीजों पर, मतलब हमारा शत्रु हमको पता है कि नहीं है। डॉक्टर रोमेंद्र रतनू की किताब है महाराणाज, उन्होंने बोला नहीं, वो बोलते तो रोज आते हैं। और मेरी उनसे सदैव इस बात पे लड़ाई है कि मैं इसमें विश्वास रखता हूं कि मैन डोंट क्राई, मैं पैट्रियार्कियल साउंड कर रहा हूंगा। मैं जॉइंट फैमिली से आता हूं जी, हमारे खानदान में मैंने अपने खानदान के किसी मर्द को रोते हुए नहीं देखा, और मर्दों को रोने का अधिकार नहीं है, जिसे रोना है साइड में जाके रोए। डॉक्टर रतनू जब जौहर के बारे में बात करते हैं, जब साका के बारे में बात करते हैं तो फूट फूट के रोते हैं। आप लोगों ने सती के बारे में सुना है क्या? आप लोगों को पता है जौहर क्यों होते थे? अगर किसी को मरना है तो मरने के 36 तरीके हैं, मैं किसी को आत्महत्या के तरीके नहीं बता रहा हूं। परंतु आलू की सब्जी भंडारे में जो मिलती है, खा लो, तलवे में चिपक जाती है तो ऐसे करने लगते हैं ना। आज घर जाइएगा, गर्म कुकर या तवा छू के देखिएगा कैसा फील होता है। अग्नि से जल के मृत्यु सबसे कष्टकारी मृत्यु होती है। फिर हमारी माओ ने अपने मुंह में तुलसी जी का पत्ता और गंगा जल लेके अग्नि कुंड में स्नान क्यों करा? प्राण देने के तो और भी तरीके थे। क्या हमने कभी यह पूछा? क्या हमारे ruling elite, so called Hindu ruling elite ने यह सवाल पूछा, इसका उत्तर दिया? मैं बताता हूं। एक शब्द होता है necrophilia, sex with dead bodies. और आपको लग रहा होगा ये तो मतलब राजस्थान में 300-400 साल पहले हुआ, सिंध में 1200 साल पहले हुआ, पुरानी बात है। गूगल कीजिएगा नेक्रोफीलिया केसेस इन पाकिस्तान। पाकिस्तान में किसी जवान लड़की की मृत्यु होती है तो उसके घर वाले 10-20 दिन उसकी कब्र की रखवाली करते हैं, क्योंकि लाशों को कब्र से निकालकर बलात्कार किया जाता है। और हमारा धिम्मी रूलिंग एलीट क्या कहने, वो हमको कहता है कि we should learn coexistence with them. जब यह बात कही जाती है तो कोई सुप्रीम कोर्ट का मियां लॉर्ड जस्टिस जोसेफ हंसता है। वो कहता है कि ऐसा क्यों कहा गया, ऐसा क्यों किया गया। कुत्ता देखा होगा आप लोगों ने, देखा है जी कुत्ता? भेड़िए के बारे में सुना होगा। कुत्ता और भेड़िया एक ही होते हैं जेनेटिकली, और डीएनए भी लगभग 99% उनका सेम होता है। पर कुत्ते हमारे साथ हमारे गांव में रहते हैं, हमारे घरों में रहते हैं, परंतु भेड़िया जंगलों में भी हम नहीं छोड़ते, क्योंकि कुत्ते और भेड़िए के बीच में जब ये जो डिफरेंशिएशन है ना, ये कि कुत्ते गांव में रहेंगे, भेड़िए जंगल में रहेंगे, या देखते ही मार दिए जाएंगे, मिलियंस ऑफ ईयर्स पहले इस समाज ने कर लिया था, क्योंकि कुत्ते ने एक मोरल कोड को स्वीकार कर लिया था कि मैं फालतू में किसी को नहीं काटूंगा, जो मुझे रोटी देगा मैं उसे नहीं काटूंगा।
कट बैक टू रिलीजन के बुरके में घूम रहे माफिया गैंग के बारे में। केवल काफिर होने के कारण काफिरों की हत्या की जा सकती है, उनकी बहन बेटियों को सेक्स स्लेव बनाया जा सकता है, उनको लूटा जा सकता है and each and everything of this has a divine sanction. मैं इस मंच के माध्यम से इस देश के रूलिंग एलीट से, इस स्टेट से पूछता हूं कि how can somebody who sanctions rape of innocent women be God? How is it possible that this facade is going on? हम सबके सामने, हम सब समृद्ध लोग हैं, हम सब लोग पढ़े लिखे लोग हैं, हम सब लोग सबल लोग हैं। तो जो चीज हम भेड़िए और कुत्ते में अपनाते हैं, हम इसमें क्यों नहीं अपनाते? मैंने कुछ सेशन पहले एक चीज बताई थी, हम लोगों ने मजाक में ली थी, दोबारा दोहरा देता हूं। जो पश्चिम उत्तर प्रदेश की फूफा वाली बात आप लोगों को दोबारा स्मरण कराता हूं, आप लोगों को कंटेक्स्ट समझ में आएगा। पश्चिम उत्तर प्रदेश में कोई कितना भी बड़ा गुंडा हो जाता है उसे बदमाश कहा जाता है। ऐसे ही पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक बदमाश बन गया, पड़ोसी की बहन बेटी को छेड़े, गाय भैंस खोल लाए, फसल काट ले, ट्रैक्टर उठा के रख ले। जिनके साथ ये सब हो रहा था वो सब सहरे थे। तो उस घर का फूफा घर आया, सारे शिकायत करने लगे, फूफा जी ये ऐसा कर देता, यू कर रहा, वो कर रहा है। फूफा ने कि तुम कुछ करते क्यों ना हो? उन्होंने कि फूफा क्या करे, तो बदमाश है। फूफा ने कहा बदमाश है तो गोली लगने से मना कर देगी। उस बालक ने यह चीज पकड़ ली। इसी पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक माया त्यागी कांड हुआ था, आप लोग खोज के पढ़ें। मेरे गुरु मुझे बताते हैं कि जो समाज अपनी बहन बेटी के अपमान के साथ जीना सीख जाता है वो समाज मृत समाज होता है, और उसे जितनी शीघ्र खत्म हो जाए उतना बेहतर, the sooner the better. और दुख इस बात का है कि आज की डेट में कहीं ना कहीं हिंदू समाज अपनी बहन बेटी के अपमान के साथ जीना सीख गया है। निकिता तोमर आप लोगों को याद होएगी, उसका बाप रो रहा था मेरे पे केस लड़ने के पैसे नहीं है। जिसकी बेटी मार दी वो बाप जी के क्या करेगा? जिसकी बेटी का बलात्कार कर दिया गया उस घर के भाई बाप चाचा ताऊ रह के क्या करेंगे, मुझे कोई ये बताए। मर्द है ना वो, मैन, या मैन बस पत्नी पे जोर चलाने के लिए ही मैन कहलाते हैं? इसका जवाब हमें देना होगा। एक बड़ी चीज आप लोगों के भी मनों में आती होगी, गुणीजन कहते हैं कि 20 करोड़ लोगों का क्या करेंगे? सवाल आता है, कॉमन रेफरेन है ये, व्हाट अबाउटरी हो जाता है कि 20 करोड़ का क्या करेंगे। भाई उन 20,000 ने तो नहीं सोचा था कि हम जिस भारत पे हमला कर रहे हैं वहां की जनसंख्या 20 करोड़ है, उनका क्या करेंगे।
उन 10-12 करोड़ों ने कभी नहीं सोचा था कि हिंदू 35 करोड़ हैं, सन सैंतालीस में उनका हम क्या करेंगे। जब वे 15-18 करोड़ हुए, उन्होंने नहीं सोचा कि कश्मीर से हम जब पंडितों को भगा रहे हैं, हिंदुओं को मार के भगा रहे हैं और 80 करोड़ हिंदू हैं, उनका क्या करना है। वो भी तो सोच सकते हैं ना, जब उन्होंने कैराना खाली करवाया तब उन्होंने नहीं सोचा कि 80 करोड़ का क्या करेंगे। जब उन्होंने निकिता तोमर को गोली मारी, उन्होंने नहीं सोचा 80 करोड़ का क्या करेंगे। तो ये सारा सोचने का ठेका हम ही ने ले लिया है क्या? हनुमान चालीसा की बात हुई, राम जी की बात हुए बिना पूरी नहीं हो सकती कि विनय न मानत जलधि जड़ गए तीन दिन बीत, बोले राम सकोप तब भय बिन होए न प्रीत। भाई राम की हमने क्या कर दी, मेरे गुरु बताते हैं कि हम हिंदू बड़े ना सिस्टमेटिक लोग हैं, मक्कारी छुपाने के लिए। अब जैसे भाई अगर राम जी को आदर्श मानते हैं तो होता है कि भैया क्या है, शिव की उपासना करते करते शिव हो जाना। तो राम जी को मानते हैं तो राम जी का आचरण हम अपनाएं तो वो बड़ा कठिन है। तो क्या करो, उनकी फोटो लगा के दीवार पर चिपका दो, खुश। यही होता है ना जी हम लोग के साथ में, ये इसके अलावा भी कुछ होता है। और जिनसे हम लड़ाई लड़ रहे हैं सर, समाप्त करता हूं, अगले वक्ता का समय हो रहा है। हमारे गांव बड़े भोले हैं, मुझे गांव से कुछ ज्यादा इन्फेचुएशन है, कुछ ज्यादा ही, और मैं एक दिन अपने गांव चला भी जाऊंगा, शहर में रहना मेरी मजबूरी है। मैं आपको अपराधी कौन है यह बता देता हूं। हिंदुओं का सबसे बड़ा अपराधी है हिंदू शासक वर्ग, जिसने आज तक अपने समाज से यह सत्य छुपा के रखा, उसको कोएग्जिस्टेंस नाम की नींद की गोली खिला के रखा। भारत के गांव से पहले के जमाने में अजीत दद्दा तुफैल जी, आप सब लोगों की जो आयु है, उस जमाने में गांव से एक आधा जना पढ़ता था। जब वो पढ़ के दिल्ली पहुंचता था तो गांव वालों को होता था कि हमारे गांव का लड़का है, दिल्ली गया है, कुछ गांव के भले का होगा तो आके हमें गांव में बताएगा। उस लड़के ने क्या किया, नोएडा में टू बी एच के ले लिया। बच्चे छोटे थे, जब नहीं पल पाते थे तो गर्मी की छुट्टियों में जाता था गांव। उसके बाद बच्चों की स्विमिंग क्लासेस होने लगी, फिर उसने गांव जाना छोड़ दिया और गांव को जाके सच बताना तो छोड़िए, खुद भी झूठ में जीने लगा। और ऐसा नहीं है कि समाधान जो आप लोग सोच के आए हैं कि क्या समाधान बचाएगा, क्या बताया जाएगा, आप लोगों को पता नहीं है। आप लोगों को नाराज होना हो, नाराज हो, मैं किसी को यहां खुश करने के लिए आया भी नहीं हूं। हम सबको पता है समाधान क्या है, बहुत सरल सा समाधान और उसके सिवा कोई समाधान नहीं है। घर वापसी भी उसके बाद होगी।
घर वापसी भी उसके बाद होगी, क्या हम उसके लिए तैयार हैं? जब मैं यहाँ आने को हुआ तो मैंने अपने गुरुदेव को मैसेज किया कि ताऊ वहाँ जा रहा हूँ मैं तुफैल जी के वहाँ, क्या बोलूँगा? तो उन्होंने कही भतीजे only and only repeat a single line to all those Hindus, those who have come there. Hindus learn to stick together in thick and thin. इससे फालतू कुछ नहीं। आज की डेट में मेरा सब चंगा सी जी, तो मेरे पे तुम क्या मेरा साथ दोगे? मैं बढ़िया एप्पल का फ़ोन चला रहा हूँ, मेरी गर्लफ्रेंड है, मैं मेबैक में घूम रहा हूँ, मुझे तुम्हारी क्या, आज तो तुम खुद आओगे मेरे पास। कल कल को मेरे पे कोई केस लग जाए, कल को मेरे साथ कुछ ऐसा हो जाए, मेरा टाइम खराब हो जाए, जब देखूँगा जी कितने लोग हैं मेरे साथ जो सेल्फी खिंचवा रहे हैं, मेरा नंबर ले रहे हैं, मेरे से बात कर रहे हैं। नहीं, भले में तो सब होते हैं, हमको इतना करना है। किसी सज्जन ने पूछा कि क्या नाम कन्वर्जन कितने रुपए में करा लेंगे, जब धर्मांश फाउंडेशन ऑफ़ इंडिया की बात चली। जमीयत उलेमा हिंद है जी साहब, 2015 में वकीलों की फ़ीस ढाई करोड़ भरी है। किस लिए? जिनने कमलेश तिवारी का चाकू मार दिया, किसी दूसरे हिंदू का चाकू मार दिया, उसका केस फ्री में लड़ेंगे। तो इस पैसे से घर वापसी के अलावा भी 36 काम है, जैसे क्या नाम आनंद राजाध्यक्ष जी ने हमारे सामने बनाया, बताया। अगर रवीश कुमार सत्रह लाख रुपए में बिकने को तैयार है महीने के, तो हम खरीद लेना। भाई रवीश कुमार सत्रह अठारह लाख रुपए, बीस लाख रुपए उसकी सैलरी थी, हमसे ले बीस लाख रुपए। भाई ये जकात के टुकड़ों पे जो कुत्ते बिक रहे हैं, भाई हम पाल ले उन कुत्तों को, क्या समस्या है? भाई ग्रह त्यागी संन्यासी ये वो तो जी देखो कृष्ण जी वाला टाइम गया। और जो इस भ्रम में बैठा, बोल के बात समाप्त करता हूँ, सुशील पंडित जी को जुड़ना होगा, कृष्ण बचाने नहीं आएँगे। अब कोई और कंट्रोवर्सी पैदा कर दियो कि देखो ये कृष्ण जी के बारे में क्या कह रहा है, और करता हो तो कर दियो। हम तो जी देखो सात भाई हैं, सातों सगे हैं, और जी हम सोशल मीडिया पे डिबेट करते ही नहीं है। जिसे करनी हो जी वसंत कुंज है एड्रेस, आकर डिबेट कर लेगा, ठीक है जी। उसमें श्लोक में कृष्ण जी यही कहते हैं कि जो साधु जैसे हैं ना उनको बचाने आऊँगा। आप लोग चिंतन कीजिएगा, आप में से कितने साधु हैं जिन्हें कृष्ण बचाने आएँगे।